Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 11। तो ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि find the smallest number by which 4851 must be multiplied so that the product becomes a perfect square. तो हमको बताना है वह स्मॉलेस्ट नंबर जिससे हम 4851 में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो नंबर है वो perfect square बन जाएगी। तो यहाँ पर जो प्रोसेस है, जो तरीका है वो ये है इस क्वेश्चन सॉल्व करने का कि आपको पहले 4851 को फैक्टराइज करना होगा और इसके फैक्टर्स निकालने होंगे, और आपको देखेंगे आपकी फैक्टर्स में किसी का पेयर नहीं बनेगा, ठीक है, मतलब सारे फैक्टर्स का पेयर जो है नहीं बनेगा, कुछ पेयर का बन, कुछ का, कुछ फैक्टर्स का बन जाएगा, कुछ का नहीं बनेगा। जिसका नहीं बनेगा पेयर वही नंबर अकेला रह जाएगा, तो उसको हम पेयर बनाने के लिए हम उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें। तो वही बोल रहा है कि फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर, वह स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगी जिससे मल्टीप्लाई करेंगे हम। तो अभी क्लियर हो जाएगा आपको जब मैं यहाँ पे सॉल्व करूंगा। तो, तो वी हैव, हम यहाँ लिख लेंगे वी हैव, हमारे पास जो नंबर है वो है ये 4851। इसका कर लेते हैं पहले फैक्टराइजेशन। देखिए ये जो है नंबर 3 से डिवाइड हो जाएगा, 3 से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि ये इनको ऐड करने पे यहाँ क्या आएगा, 18 आएगा। देखिए 8 और 4 कितना हो जाएगा, 12, 12 और 5 17, 17 और 1 18, तो 3 से डिवाइड हो जाएगा, 3 1 जा 3, कितना बचा 1 बचा, 18 हो गया, एंड 3 6 जा 18 एंड 3 1 जा 3, अब कितना बचा 2 बचा 21 और 3 7 जा 21। अब ये नंबर जो है फिर से 3 से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्यों, क्योंकि ये जो है नंबर 3 से डिवाइड हो जाएगा ऐड करने पर। ठीक है, 6 1 7, 7 1 8 और 8 7 15, 15 3 से डिवाइड हो जाएगा, हो जाता है बिल्कुल। तो 3 5 जा 15 हो जाएगा और 1 बचेगा 11 हो जाएगा, 3 3 जा 9 एंड 2 27 हो गया, 3 9 जा 27, ठीक है, 539 आ गया। अब जो है यहाँ पर ये, अ, कैसे कटेगा, तो 5 और 3 8 हो गया, 8 8 16 एंड 17, ये नहीं कट पाएगा। अब 7 से चेक करना पड़ेगा कि ये 7 से कटता है कि नहीं, क्योंकि ये तो, अ, 2 से भी नहीं कटेगा। तो अब यहाँ चेक करेंगे कि 7 से कटेगा कि नहीं, तो 7 से करते हैं यहाँ पर, 7 7 जा 49 होता है, 49 एंड 1 4, 4 बचा, 49 हो गया, 7 7 जा 49, मीन्स ये आ गया 77। अब 7 से यदि डिवाइड करेंगे तो मिलेगा 11, अब यदि 11 से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा 1। तो हमारा ये आ चुका है फैक्टराइजेशन इसका। तो हम लिख लेंगे सिंस हमारे पास है 4851 इज इक्वल टू आ गया हमारा 3 into 3 into seven into seven into eleven. यहाँ पर पेयर किसका बन रहा है, तो ये 3 का बन रहा है और 7 का बन रहा है, लेकिन ये 11 का पेयर नहीं बन पा रहा।
तो हमें क्या करना पड़ेगा, क्या बोला है कि फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर, वह स्मॉलेस्ट नंबर बताइए बाय विच इसको मल्टीप्लाई जब करेंगे, जब करना चाहिए कि वो मल्टीप्लाई करने पर क्या मिल जाए, प्रोडक्ट जो मिले वो बन जाए perfect square. तो ये बताइए ये जो नंबर है वो perfect square नहीं है इस समय, क्यों? क्योंकि 11 का पेयर नहीं बन पा रहा। यदि 11 का पेयर बन जाता तो ये perfect square होता। तो इसको perfect square बनाने के लिए कौन सा स्मॉलेस्ट नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? तो यहाँ पर जो 11 का पेयर नहीं बन पा रहा है, इसी नंबर से यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका पेयर बन जाएगा। जब पेयर बन जाएगा तो ये नंबर जो है perfect square बन जाएगी, है कि नहीं? तो हेयर 11 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो क्लियरली यहाँ पर लिख लेंगे हम, क्लियरली 4851 must be, must be multiplied, must be multiplied by 11 to get a perfect square, perfect square. इसका मतलब कि हमें, हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, 11 होगा। This is your answer for this question. और कुछ नहीं निकालना है हमें, ये भी नहीं निकालना कि ये perfect square बनाने के बाद जो नंबर आएगी वो क्या होगी, ये भी नहीं निकालना, क्योंकि पूछा है कि बस वो स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगा, तो 11 हमारा स्मॉलेस्ट नंबर होगा, जिसे मल्टीप्लाई करने पर ये जो है perfect square बन जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है। तो होप कि आपको अच्छा लगा होगा और समझ में आ गया होगा। तो thank you so much for watching, bye.